Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के नंबर वन स्टडी चैनल wifistudy में। तो कैसे हो आप लोग सभी, क्या हाल चाल है आप लोगों के? I hope सभी बहुत शानदार होंगे, जानदार होंगे। तो आप लोगों को पता है दोस्तों, डेली सुबह साढ़े नौ बजे अपनी क्लास होती है ग्रुप डी के लिए। इंपॉर्टेंट बहुत क्लास है, पच्चीस नंबर की Science आएगी, तो हमारा एक भी नंबर नहीं कटे, इसके लिए पूरी कोशिश अपनी चल रही है, है ना। तो डेली आप लोग क्लास मिस ना करें। चलिए दोस्तों, साउंड वगैरह प्रॉपर आ रहा है, एक बार बता दीजिए मुझे, क्या साउंड वगैरह प्रॉपर आ रहा है? चलिए, है ना, तो आ जाइए क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज है दोस्तों Practice Set नंबर टू। आप लोगों को पता है कल से क्लास स्टार्ट हुई थी, क्लास की टाइमिंग है डेली सुबह साढ़े नौ बजे, समझ गए बात को। चलिए, और दोस्तों आप लोग ध्यान रखिए, डेली वन पी एम पे भी क्लास होती है Unacademy पर, बिल्कुल फ्री क्लास होती है। आप लोग इसको लाइव आके देखो दोस्तों, छह से सात हजार बच्चे रोज इसको लाइव देखते हैं, बहुत शानदार आप लोगों को मजा आएगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को आपकी रैंक भी बताता हूँ, ठीक है, कि आप लोगों की क्या रैंक आई है, जितने भी मैं क्वेश्चन करवाता हूँ उसके बेसिस पे। तो आप लोगों को डेली इसमें अपने आप को इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा, तो जरूर आप लोग आइए। क्या कैसे आप लोग इस क्लास को एक्सेस कर सकते हो, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करो दोस्तों। वहां पर अगर आप लोगों से वहां पर नाम मेरा सर्च करें Neeraj Jangid, है ना, मुझे आप लोग क्या कर ले, फॉलो कर ले। यहाँ पर स्पेशल क्लासेज में आप लोगों को ये क्लास मिल जाएगी, ठीक है। अगर आप लोग एक नए स्टूडेंट हो तो आप लोगों से क्लास में घुसने से पहले कोड पूछता है, तो कोड आप लोग लगा दीजिए नीरज ग्यारह। क्या लगाएंगे दोस्तों, नीरज ग्यारह लगा के आप लोग कर दीजिए अनलॉक। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। और देखिए आप लोगों को पता है कि आप लोग बहुत बच्चे बोलते हो सर थ्योरी कब होगी, थ्योरी कब होगी। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को कल से एक सीरीज स्टार्ट करी है, डेली शाम को चार बजे जो भी आप लोगों के महत्वपूर्ण टॉपिक्स होते हैं Science के, जैसे एटम हो गया, परमाणु, पीरियोडिक टेबल, डिजीज हो गया, हॉर्मोन्स हो गए, विटामिन्स हो गए, वो डेली मैं कितने बजे कवर करता हूँ, शाम को चार बजे। तो कल मैंने परमाणु पढ़ाया था, आज पढ़ाऊंगा पीरियोडिक टेबल आवर्त सारणी शाम को चार बजे, ठीक है दोस्तों। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर नंबर टू, है ना, ग्रुप डी की जो स्पेशल जो सीरीज हम लोगों ने चलाई है। चलिए चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। चलिए, बहुत जने बोल रहे हैं सर Science वीक है, तो आप लोग ये मन में ये ना रखें Science वीक है, जब आप लोग पढ़ते जाएंगे अपने आप चीजें समझते आते जाएगी, एक दिन में थोड़ी होगा, कम से कम सात आठ दिन में अपने आप आपको इंप्रूवमेंट दिख जाएगा। चलो तो क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे कि जो स्टार फिश है वो कौन से फाइलम को बिलोंग करती है।
अब देखिए आप लोगों को पता है जितने भी एनिमल्स होते हैं उन सबकी प्रॉपर्टी अलग-अलग होती है। जैसे हम भी एनिमल्स में आते हैं दोस्तों, जो फिश होती है मछली है वो भी एनिमल्स में आती है। अगर हम लोग बात करें बंदर है वो भी एनिमल्स में आता है। लेकिन आपको पता है देखो फिश का बॉडी स्ट्रक्चर अलग होता है, हमारा बॉडी स्ट्रक्चर अलग होता है, तो इनको भी क्या अलग अलग पढ़ना पड़ेगा कि बिल्कुल। तो जितने भी एनिमल्स होते हैं उनको हम लोग अलग अलग ग्रुप में बांट देते हैं। तो आइए ध्यान से देखेंगे दोस्तों। पहले तो मैं आप लोग को बात करता हूं कि जितने भी एनिमल्स होते हैं यानी जितने भी जंतु होते हैं, पहले मैं उनको दो पार्ट में क्लासिफाई कर रहा हूं। कितने पार्ट में? दो पार्ट में। जिनमें दोस्तों रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, जिनमें वर्टिब्रल कॉलम पाया जाता है, ऐसे जीव को हम लोग बोल देते हैं वर्टिब्रेट। ऐसे जीव को हम लोग क्या बोल देते हैं? वर्टिब्रेट यानी कशेरुकी। तो कशेरुकी आप लोग किसको बोल रहे हो? जिसमें बैकबोन है ना, पीछे रीढ़ की हड्डी जिसमें पाई जाती है, जिसमें बैकबोन पाई जाती है। और एक आप लोगों का होता है दोस्तों इनवर्टिब्रेट यानी अकशेरुकी। तो अकशेरुकी आप लोग किसको बोलोगे? जिसमें बैकबोन नहीं पाया जाता, जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती। ठीक है मेरे दोस्तों, ये बात समझ में आ गई। ध्यान रखेंगे दोस्तों, जितने भी आप लोगों के वर्टिब्रेट्स होते हैं इनको कौन से फाइलम में रखते हैं हम लोग, कौन से संघ में रखते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं कॉर्डेटा। किस संघ में रखते हैं? कॉर्डेटा फाइलम में रखते हैं। किसमें? कॉर्डेटा फाइलम में रखते हैं। अब एक प्रॉब्लम हो गई, क्या? ध्यान से आप लोग समझिएगा। एक प्रॉब्लम हो गई क्या कि रीढ़ की हड्डी तो हमारे में भी पाई जाती है, बंदर में भी पाई जाती है दोस्तों, चूहे में भी पाई जाती है, समझ पा रहे हो क्या? अगर मैं आप लोगों से बात करूं कंगारू में भी पाई जाती है, तो फिर हम लोगों को अलग अलग पार्ट में क्लासिफाई करना पड़ेगा ना। तो जो कॉर्डेटा फाइलम में जितने भी जीव आते हैं इनको और आगे पांच क्लासेज में, पांच वर्ग में वर्गीकृत किया जाता है। वो कौन कौन सी पांच क्लासेज है? एक तो हो जाएगा दोस्तों पाइसेज। पाइसेज यानी दोस्तों मछली है ना, फिशेज बोल लो या पाइसेज बोल लो, बात एक ही है। समझ में आ गया क्या? एक आप लोग का हो जाएगा दोस्तों एम्फीबियंस यानी उभयचर। उभयचर आप लोगों के क्या होते हैं? जो लैंड पे यानी जमीन पर और पानी में दोनों जगह रह, रह सकते हैं, जैसे फ्रॉग हो गया, मेंढक हो गया। समझ में आ गया क्या? इसके बाद में दोस्तों रेप्टाइल्स आते हैं, सरीसृप। सरीसृप क्या होते हैं? जो रेंग रेंग के चलते हैं, जैसे आपका क्रोकोडाइल हो गया, छिपकली हो गई, समझ पा रहे हो, कछुआ हो गया। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं मैमल्स। मैमल्स का मतलब होता है स्तनधारी। स्तनधारी कौन से होते हैं? जो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं, ठीक है, जैसे ह्यूमंस क्या होता है, मैमल्स में आते हैं। और एक होता है दोस्तों एविस। एविस बोले तो दोस्तों पक्षी। समझ में आ गया क्या? अब ठीक है। तो जितनी भी मछली आएगी ना दोस्तों, जितनी भी मछली आएगी वो इस वाली क्लास में आएगी। तो कहीं ना कहीं मैं बोल सकता हूं दोस्तों, जितनी भी मछलियां होती है उनका फाइलम, उनका संघ क्या होता है? कॉर्डेटा होता है।
अगर आप लोगों को यहां पर ऑप्शन में कॉर्डेटा लिखा होता तो आप लोग उस पर क्लिक कर देते, लेकिन दोस्तों ध्यान रखेंगे ये स्टार फिश, इसका नाम फिश है लेकिन ये रियल में फिश नहीं होती, ये फिश की जैसे दिखती है लेकिन फिश नहीं होती। अगर सही में ये फिश होती तो इसका फाइलम क्या होता, कॉर्डेटा होता, लेकिन दोस्तों ये फिश की जैसे दिखती है, फिश नहीं होती। तो ये कौन से फाइलम में आता है, इसका फाइलम आप लोग याद रखेंगे इकाइनोडर्मेटा, ऑप्शन नंबर ए। समझ में आ गया क्या दोस्तों, क्लियर है? चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों जितने भी आप लोगों के अकशेरुकी है जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती, इनको भी अलग अलग फाइलम में रखते हैं, Echinodermata, Annelida, Porifera, Nematoda. Clear है क्या? तो इन हर एक फाइलम, हर एक संघ के जीवों की विशेषताएं अलग अलग होती है। तो अगर आप लोगों से पूछे स्टारफिश जो होता है वो कौन से फाइलम में आता है, वो इकाइनोडर्मेटा में आता है। ठीक है, चलो आगे हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आंसर आप लोग बताएंगे। दोस्तों जो एम्फीबियंस होते हैं यानी उभयचर होते हैं, उभयचर क्या होते हैं, जो पानी पे और जमीन पे दोनों जगह रह सकते हैं, जैसे आपका हो गया मेंढक। और आप लोगों को दिया हुआ है रेप्टाइल्स यानी सरीसृप, जो कि रेंग रेंग के चलते हैं, छिपकली हो गया, आप लोगों का क्रोकोडाइल मगरमच्छ हो गया है ना, कछुआ हो गया। ठीक है, तो बोला क्या जा रहा है, इनमें कितने हर्ट होते हैं, इनके हर्ट में कितने चैम्बर होते हैं, चैम्बर का मतलब होता है कितने सेक्शन होते हैं, आप लोग बताएंगे। तो आइए मैं आप लोगों को बताता हूं। देखिए अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया है कि जो आपके कॉर्डेटा फाइलम वाले जो जीव होते हैं ना सर, कॉर्डेटा फाइलम कौन सा होता है, ऐसे जीव जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, उन सभी जीवों को हम लोग किस में रखते हैं, कॉर्डेटा फाइलम में रखते हैं, कॉर्डेटा संघ में रखते हैं। और इस कॉर्डेटा संघ को भी हम लोगों ने पांच और पार्ट में क्लासिफाई कर रखा है। मछली है ना, पाइसेज हो गया, उभयचर हो गया, सरीसृप हो गया, स्तनधारी हो गया, पक्षी हो गया। तो इसमें ध्यान रखेंगे, अगर आप लोगों से पूछा जाए कि जितनी भी मछलियां होती है इसमें कितने चैम्बर हर्ट पाया जाता है, दोस्तों इसमें दो चैम्बर हर्ट पाया जाता है। कितने चैम्बर? दो चैम्बर, यानी इनके हर्ट में दो पार्ट होते हैं। दोस्तों जितने भी एम्फीबियंस होते हैं और जितने भी रेप्टाइल्स होते हैं, इनका जो हर्ट होता है वो कितना होता है दोस्तों, तीन चैम्बर होता है। जो मैमल्स होते हैं, स्तनधारी और पक्षी, इनका जो हर्ट होता है वो चार चैम्बर होता है। तो आप लोगों से किसका पूछा गया था, उभयचर का और सरीसृप का। तो उभयचर और सरीसृप में जो हर्ट होता है वो कितने चैम्बर होता है दोस्तों, तीन चैम्बर होता है, ऑप्शन नंबर बी। लेकिन इसका एक अपवाद है, इसका एक एक्सेप्शन है। अपवाद क्या हो जाएगा दोस्तों, मगरमच्छ। क्या आप लोग बता सकते हो क्या मगरमच्छ किस में आता है? मगरमच्छ सर रेंग रेंग के चलता है, ये तो एक सरीसृप है यानी रेप्टाइल है। और मैंने अभी आपको बताया जितने भी रेप्टाइल्स होते हैं उसमें कितने चैम्बर हर्ट होते हैं, तीन होते हैं। लेकिन ध्यान रखेंगे क्रोकोडाइल में कितने होते हैं, चार होते हैं। ये एक अपवाद है, इसका आप लोग ध्यान रखेंगे। समझ में आ गए? चले आगे, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। ये क्वेश्चन इस बार के एनटीपीसी में भी पूछा गया है, ये क्वेश्चन एसएससी में भी पूछा जा चुका है, ये क्वेश्चन ग्रुप डी में भी पूछा जा चुका है। इस बार के एनटीपीसी में भी क्वेश्चन पूछा गया था, बताइए।
बताओ। तो पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी कौन सा है? देखो यहां पर आप लोगों को मैं तीन क्वेश्चन बता रहा हूं, तीनों क्वेश्चन का आंसर सेम होगा। पहला क्वेश्चन तो आप लोगों का ये हो गया, दूसरा क्वेश्चन ये हो गया, ऐसा कौन सा पक्षी है जिसकी चोंच, जिसकी चोंच, जिसकी चोंच उसके शरीर से भी बड़ी होती है, उसके शरीर से भी क्या होती है, उसके शरीर से भी बड़ी होती है। और तीसरी चीज आप लोगों को बताना है कि इनमें से किस पक्षी का जो अंडा होता है वो सबसे छोटा है, अंडा सबसे छोटा है। बताओ। अब मैंने आप लोगों को तीन चीजें बता दी, इन तीनों का आंसर सेम है, वो आपका हो जाएगा humming bird, option number A. देखिए जो हमिंग बर्ड होता है ये पीछे की ओर चल उड़ता है, है ना। अगर नेक्स्ट हम लोग बात करें जो इसकी चोंच होती है ना, इसके शरीर से भी क्या होती है, बड़ी होती है, और इसका अंडा काफी छोटा होता है। तो इन सभी का आंसर क्या है, हमिंग बर्ड। अगर आपको ऑप्शन में हमिंग बर्ड नहीं दिया हो हिंदी वालों, तो आप लोगों को दिया होगा गुंजन पक्षी। तो दोनों आप लोग नाम याद रखेंगे। अगर हमिंग बर्ड नहीं दिया हो तो गुंजन पक्षी पे आप लोग क्लिक कर देंगे, इसी को हिंदी में बोलते हैं गुंजन पक्षी। समझ गए? चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पे आंसर बताएंगे। बताओ क्वेश्चन में आप लोगों से बोला जा रहा है कि इनमें से कौन सा जंतु ऐसा है जो कि गर्म रक्त वाला होता है, जो कि वार्म ब्लडेड होता है। अब गर्म वाले का मतलब ये मत समझना कि गर्म वाले का मतलब है जिसको टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, नहीं, गर्म वाले का मतलब क्या होता है मैं भी आप लोगों को बताऊंगा। पहले आप लोग इसका आंसर बताइए, कितने जनों को लगता है क्या आंसर होगा। तो जब तक मैं आप लोगों को कोई चीज बता देता हूं, मैंने अभी आपको क्या बताया कि जिनमें भी रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, ऐसे जानवर जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है उनको हम लोग कौन से फाइलम में रखते हैं, कॉर्डेटा में रखते हैं। किसमें? कॉर्डेटा फाइलम में रखते हैं। और इस कॉर्डेटा फाइलम में जितने भी जीव आते हैं इनको हम लोग पांच क्लास में क्या करते हैं दोस्तों, वर्गीकृत करते हैं। ये पांच क्लास कौन कौन सी हो जाएगी? एक तो हो जाएगी दोस्तों मछली, एक आप लोगों का हो जाएगा दोस्तों उभयचर, है ना, एक आप लोगों का हो जाएगा सरीसृप, एक आप लोगों का हो जाएगा क्या आपका स्तनधारी, अभी भी मैंने बताया है, और एक आप लोगों का हो जाएगा दोस्तों पक्षी। तो ध्यान रखेंगे जो सरीसृप होते हैं ना, रेप्टाइल्स जो होते हैं, सॉरी मैमल्स जो होते हैं और पक्षी जो होते हैं, एविज जो होते हैं, ये दोनों क्या होते हैं दोस्तों, वार्म ब्लडेड होते हैं। ये दोनों वार्म ब्लडेड होते हैं, यानी गर्म खून वाले होते हैं, गर्म खून वाले होते हैं। तो आप लोग मुझे बताइए इनमें से कौन सा आपको एविज, पक्षी या मैमल्स दिख रहा है, जल्दी से बताएंगे। तो क्रोकोडाइल नहीं, फ्रॉग नहीं, फिश नहीं, पिजन। कबूतर क्या होता है, पक्षी होता है ना, और जितने भी पक्षी होते हैं दोस्तों वार्म ब्लडेड होते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा।
अब आप लोग बोलेंगे कि इस वार्म ब्लडेड का, गर्म खून वाले का मतलब क्या होता है? देखो गर्म खून वाले का मतलब ये नहीं है कि आपके अंदर जो ब्लड है उसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा है। देखो आप लोगों को पता है दोस्तों बाहर का टेम्परेचर चेंज होता रहता है। अगर हम लोग गर्मियों की बात करें तो बाहर का टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस, 40 डिग्री सेल्सियस इतना होता है। सर्दियों की बात करें तो 10 डिग्री सेल्सियस, 12 डिग्री सेल्सियस इतना होता है। तो क्या आपकी बॉडी का टेम्परेचर बाहर के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है क्या? भाई हमारी बॉडी का टेम्परेचर तो दोस्तों 37 ही रहता है ना। तो अगर आपकी बॉडी का टेम्परेचर बाहर के एटमॉस्फेयर, वातावरण के अनुसार चेंज नहीं हो रहा, तो ऐसे जीव को हम लोग बोलते हैं वार्म ब्लडेड एनिमल्स, यानी गर्म रक्त वाले जानवर। और ऐसे जीव जिनका टेम्परेचर बाहर के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है, जैसे मान लो बाहर आपका टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस है तो इनका भी टेम्परेचर अगर 10 हो जाता है, बाहर 50 है तो इनका भी 50 हो जाए, तो ऐसे जीव को हम लोग बोलते हैं कोल्ड ब्लडेड। तो जैसे आप लोग के दोस्तों जितने भी रेप्टाइल्स होते हैं ना, जैसे छिपकली मान लो, तो ये भी कोल्ड ब्लडेड होता है, बाहर का टेम्परेचर कम होता है तो इसके बॉडी का टेम्परेचर भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। समझ गए? चले आगे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे बताएंगे, इनमें से सबसे बड़ा स्तनपायी या सबसे बड़ा स्तनधारी कौन सा है? आप लोगों को चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से सबसे बड़ा स्तनधारी बताना है। स्तनधारी क्या होता है दोस्तों? जो अपने बच्चे को दूध पिलाते हैं, है ना। तो चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं। तो सबसे बड़े मैमल की बात करें, लार्जेस्ट मैमल की बात करें तो दोस्तों वो आपका आंसर हो जाएगा ब्लू व्हेल। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों अगर आप लोगों से क्वेश्चन में पूछा जाता कि लार्जेस्ट टेरेस्ट्रियल मैमल कौन सा होगा, यानी सबसे बड़ा स्थलीय, स्थलीय का मतलब क्या है, जो कि दोस्तों स्थल पे रहता हो, जमीन पे रहता हो, तो सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा स्थलीय स्तनधारी अगर आप लोगों से पूछता, टेरेस्ट्रियल मैमल आप लोगों से पूछता, तब आंसर क्या होता? ये तो पानी में रहता है, तो सबसे बड़ा स्थलीय स्तनधारी पूछता तो आपका आंसर हो जाता हाथी यानी एलिफेंट। क्या हो जाता दोस्तों? हाथी यानी एलिफेंट। चले आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर आप लोग बताएंगे। अब दोस्तों आप लोगों को मैमल्स के बारे में एक चीज बता दूं क्या मैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, भर भर के क्वेश्चन आते हैं इसमें। बताओ एक चीज क्लियर कर दूं क्या, जिससे कभी भी आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं हो मैमल्स वाले पार्ट में, बताओ क्लियर कर दूं क्या? तो आ जाइए दोस्तों, जितने भी आप लोगों के मैमल्स होते हैं, जिसको हम लोग हिंदी में स्तनपायी बोलते हैं या स्तनधारी बोलते हो, तो मैमल्स क्या होते हैं? ऐसे जीव जो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं। तो आप लोग मुझे बताएंगे क्या जो ह्यूमंस होते हैं वो मैमल्स होते हैं क्या? बिल्कुल होते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं दोस्तों, चमगादड़ होता है ना, वो भी मैमल्स होता है, चमगादड़ होता है ना, वो भी मैमल्स होता है, बंदर भी मैमल्स होता है। तो क्या मैमल्स भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं क्या? बिल्कुल होते हैं। ध्यान रखेंगे दोस्तों, जितने भी मैमल्स हैं, जितने भी स्तनधारी होते हैं, इसको आप लोग तीन पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हो दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना ये।
तो कौन कौन से तीन पार्ट होते हैं? पहला पार्ट होता है, इसको हम लोग बोलते हैं प्रोटोथीरिया। सर ये प्रोटोथीरिया क्या होते हैं? ऐसे मैमल्स, ऐसे स्तनधारी, चलो इसके बारे में बताता हूं, पहले मैं तीनों बताता हूं। एक तो हो जाएगा आपका प्रोटोथीरिया, एक हो जाएगा मेटाथीरिया, क्या हो जाएगा? मेटाथीरिया, और एक आप लोगों का हो जाएगा दोस्तों क्या? यूथेरिया। एक क्या हो जाएगा? यूथेरिया। अब आइए इन तीनों के बारे में जानते हैं। तो प्रोटोथीरिया क्या होते हैं? ऐसे मैमल्स, ऐसे आपके स्तनधारी जो कि अंडे देते हैं, जो कि अंडे देते हैं, ऐसे मैमल्स को हम लोग बोलते हैं प्रोटोथीरिया। तो आप लोगों से ये क्वेश्चन ग्रुप डी में पूछा गया था कि इनमें से कौन सा मैमल ऐसा है जो कि अंडे देता है। ऑप्शन में ह्यूमन दिया हुआ था। दोस्तों क्या हम अंडे देते हैं कि नहीं? हमारे तो सीधे बच्चे होते हैं। क्लियर? ऐसा थोड़ी है कि पहले अंडा आएगा फिर वो अंडा आप लोगों का उसमें से बच्चा निकलेगा, ऐसा नहीं ना। तो अंडा देने वाला स्तनधारी के आपको दो एग्जाम्पल याद रखने हैं, कौन कौन से हो जाएगा दोस्तों? एक तो हो जाएगा एचिडना, एक तो क्या हो जाएगा एचिडना, और एक आपका हो जाएगा प्लेटिपस, एक आपका हो जाएगा प्लेटिपस। ये क्वेश्चन आप लोगों से ग्रुप डी में पूछा गया था कि इनमें से कौन सा स्तनधारी है जो कि अंडे देता है, और आपको ऑप्शन में दिया हुआ था प्लेटिपस, तो प्लेटिपस इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सर ये मेटाथीरिया क्या होता है? तो ये क्या होता है दोस्तों, अंडे तो नहीं देते लेकिन ये सीधे बच्चों को जन्म दे, बच्चों को जन्म देते हैं। तो बच्चों को जो जन्म देते हैं ना, विकसित बच्चों को जन्म नहीं देते हैं ना, विकसित बच्चों को मतलब अनडेवलप्ड जो चाइल्ड होता है ना, अनडेवलप्ड अविकसित बच्चे को जन्म देते हैं, ये अविकसित बच्चे को जन्म देता है। तो अगर आप लोगों से पूछे इसका एग्जाम्पल बताओ, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा दोस्तों कंगारू। इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? कंगारू, इसका उदाहरण हो जाएगा। नेक्स्ट अगर बात करें यूथेरिया क्या होते हैं? ऐसे मैमल्स, ऐसे स्तनधारी जो कि डेवलप्ड चाइल्ड को जन्म देते हैं, विकसित बच्चों को जन्म देते हैं, जो विकसित बच्चों को जन्म देते हैं। जैसे दोस्तों हम ह्यूमंस भी इसी में आ जाएंगे, क्लियर है क्या? ह्यूमंस हो गया, कुत्ता हो गया, बिल्ली हो गए, सभी के सभी किस में आएंगे? यूथेरिया में आएंगे। और एग्जाम्पल दोस्तों डॉल्फिन हो गया, ठीक है, समुद्री गाय हो गया, सी काउ समुद्री गाय हो गया, समुद्री गाय हो गया, सी लॉयन समुद्री घोड़ा हो गया, समुद्री घोड़ा हो गया, और दोस्तों आप लोगों का बैट यानी चमगादड़, ये सभी के सभी किसके एग्जाम्पल है? यूथेरिया के एग्जाम्पल है। अब आप लोग बताएंगे कि सर आपने ये क्यों बताया, क्योंकि दोस्तों जब ऑप्शन में आप लोगों को पूछा जाएगा समुद्री गाय, कि समुद्री गाय क्या होता है, तो आपको लगता होगा समुद्री यार तो कोई मछली होगी एक प्रकार की। नहीं दोस्तों, जो समुद्री गाय होता है वो एक प्रकार का मैमल है, स्तनधारी है, वो मछली नहीं है, स्तनधारी है। और दोस्तों कैसा स्तनधारी है? यूथेरिया। तो ये आप लोगों को तीनों ध्यान रखने हैं, ठीक है दोस्तों। चलो आगे नेक्स्ट पे क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताएंगे। इनमें से वो वर्ड ढूंढना है, वो शब्द ढूंढना है जो इस समूह से संबंधित नहीं है। कहने का मतलब है ऑड वन आउट, जो भी आपका मैच नहीं कर रहा उसको बाहर करो।
जल्दी से बताएंगे। तो चार आप लोग को ऑप्शंस दिए हुए हैं, आइए देखते हैं। दोस्तों जो हाथी होता है, अभी अभी मैंने बताया, ये तो क्या होता है, स्तनधारी होता है। मैंने आपको बताया ना सबसे बड़ा स्थलीय स्तनधारी कौन सा होता है, हाथी। हाथी सर स्तनधारी होता है। जो गाय होती है ये भी मैमल्स होती है, ये भी स्तनधारी होती है, ठीक है। दोस्तों जो हिरन होता है ना ये भी स्तनधारी होता है, लेकिन जो स्नेक होता है सांप, वो रेप्टाइल्स होता है, सरीसृप होता है। सरीसृप क्या होता है, जो रेंग रेंग के चलता है। तो ये आपका जो स्नेक है वो रेप्टाइल होता है, जबकि तीनों आपके मैमल्स होते हैं। चलो आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे बताएंगे। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे जल्दी से बताएं। नीचे दिए गए विकल्पों में से निम्नलिखित कथन के लिए सही विकल्प का प्रयोग करके रिक्त स्थान भरें। डैश एक सत्य मछली है, इनमें से आप लोगों को ट्रू फिश बतानी है। बाकी ऐसा है दोस्तों, जैसे फॉर एग्जांपल जेली फिश, तो जेली फिश के नाम में फिश लग रहा है, लेकिन दोस्तों ये एक फिश नहीं होती, जेली फिश एक फिश नहीं होती, ध्यान रखोगे। रियल में फिश कौन सी है इसमें से? तो जो रियल फिश है दोस्तों वो है आपकी dog fish, option number C, ठीक है। स्नेक तो आपका फिश है ही नहीं, तो ऐसे ही हट गया। और कैटल फिश और जेली फिश दिखते मछली की तरह हैं, बट मछली नहीं होते, इसलिए इन दोनों को हम लोग क्या बोलते हैं, फॉल्स फिश बोलते हैं, यानी दोस्तों असत्य मछली बोलते हैं। तो इसमें से सत्य मछली कौन सी हो जाएगी, डॉग फिश हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर? आ जाइए दोस्तों मछलियों के बारे में मैं आप लोगों को कुछ बता दूं क्या? तो आप लोगों को सभी मैं ट्रू फिश के बारे में बता रहा हूं। आप लोगों से कहीं पूछो कि इनमें से कौन सी ट्रू फिश है, तो सभी दोस्तों जो ट्रू फिश मतलब जो वास्तव में मछली है उनके मैं आप लोगों को नाम बताता हूं। बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले तो हो जाएगा दोस्तों शार्क। ध्यान रखिए जो भी आप लोगों को ऑप्शन में दिया हुआ था ना डॉग फिश, तो क्या होता है दोस्तों, जो शार्क मछली होती है इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, डॉग फिश बोलते हैं। कहानी क्लियर है? अगर आप लोगों से पूछा जाए कि इसमें ऐसी क्या खास बात है दोस्तों, इसमें हड्डी नहीं होती, इसमें बोन नहीं होती। नेक्स्ट अगर आप लोगों से बात करें हिप्पोकैम्पस, आप लोगों से पूछ ले हिप्पोकैम्पस क्या होता है, तो दोस्तों हिप्पोकैम्पस जो होता है वो एक मछली है, और इस हिप्पोकैम्पस को ही किस नाम से जानते हैं, सी हॉर्स, समुद्री घोड़े के नाम से जानते हैं। तो आप लोगों से एग्जाम में पूछ ले समुद्री घोड़ा क्या है, आप लोग सोचो का मैमल्स है, नहीं दोस्तों वो एक मछली है। हिप्पोकैम्पस क्या है, इसी को समुद्री घोड़ा बोलते हैं, और ये एक क्या है, मछली है। इसके बारे में क्या खास बात है दोस्तों, ये दुनिया की सबसे धीमी मछली है, स्लोएस्ट फिश है। अगर क्वेश्चन में आ जाए इनमें से स्लोएस्ट फिश कौन सी है, तो हिप्पोकैम्पस दोस्तों स्लोएस्ट फिश हो जाए, स्लोएस्ट फिश हो जाएगा।
और बताओ एग्जांपल। तो दोस्तों गंबूसिया, ये क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा चुका है कि इनमें से कौन से सत्य मछली, और ऑप्शन में दिया हुआ था गंबूसिया। तो गंबूसिया भी एक दोस्तों मछली है। इसका दूसरा नाम क्या है? इसको मॉस्किटो फिश भी बोलते हैं, इसको मच्छर मछली भी बोलते हैं। अगर आप लोगों से कोई पूछे कि इसको मच्छर मछली क्यों बोलते हैं, क्योंकि दोस्तों ये मच्छर को खाता है। किसको खाता है? मच्छर को खाता है। नेक्स्ट ध्यान रखेंगे आप लोगों का स्टोन फिश। आप लोगों से स्टोन फिश पूछ ले तो स्टोन फिश भी एक ट्रू फिश है। समझ गए बात को? ये एक ट्रू फिश है। इसके बारे में क्या खास बात है दोस्तों, ये सबसे जहरीली मछली होती है। ये क्वेश्चन आप लोग का ग्रुप डी 2018 का उठा के देख लेना कि ग्रुप डी 2018 में पूछा गया था इनमें से सबसे जहरीली मच्छी कौन मछली कौन सी है। और दोस्तों कॉड, ये भी क्या होती है, एक मछली होती है। तो दोस्तों पांचों एग्जाम्पल ध्यान रख जाएंगे क्या? तो अब आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना कि इसमें से कौन सी फिश है कौन सी नहीं है। ये पांचों की पांचों क्या है, आप लोगों की ट्रू फिश है, सत्य मछली है। एग्जांपल्स आप लोग ध्यान रखना। अब मैं आप लोगों को कुछ और फिश के बारे में बताता हूं जिनके आगे फिश लगा होता है लेकिन फिश नहीं होती, ठीक है। तो आ जाइए दोस्तों, सभी फॉल्स फिश के बारे में मैं आप लोगों को बताता हूं कौन कौन सी होती है। ऑक्टोपस, इस ऑक्टोपस को हम लोग डेविल फिश भी बोलते हैं, डेविल फिश है ना। तो देखो नाम के आगे फिश लग रहा है लेकिन क्या ये फिश है क्या? अरे जब मैंने बता दिया सारी की सारी फॉल्स फिश है। ऑक्टोपस भी एक फॉल्स फिश है, है ना। स्टार फिश भी एक फिश नहीं है, है ना। जेली फिश भी एक फिक्स फिश नहीं है। सिल्वर फिश ये भी एक फिश नहीं है। ये सारी की सारी दोस्तों फॉल्स फिश है, इसको गलती से मछली मत मान लेना एग्जाम में। और दोस्तों जितनी भी सत्य मछली होती है, जितनी भी ट्रू फिश होती है, वो कौन से फाइलम को बिलोंग करती है? वो कॉर्डेटा फाइलम को बिलोंग करती है। कौन से फाइलम को? कॉर्डेटा फाइलम को। लेकिन अगर बात करें दोस्तों स्टार फिश की, तो इसका फाइलम क्या है? एकाइनोडर्मेटा। जेली फिश की बात करें तो नाइडेरिया हो जाएगा। सिल्वर फिश का ऑर्थोपोड। दोस्तों सिल्वर फिश तो एक प्रकार का कीड़ा है, कीट है, कीट है, एक प्रकार का कीट है, लेकिन नाम के आगे फिश लग रहा है, ठीक है, क्योंकि ये फिश का जैसा दिखता है। दोस्तों क्या कहानी क्लियर है क्या? थम्स अप करके बता दो। चलो बताइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से किस तत्व के प्रतीक में केवल एक अक्षर होता है? आप लोगों ने केमिस्ट्री में देखा होगा, इस H का मतलब क्या होता है? हाइड्रोजन होता है। इस He का मतलब होता है हीलियम, Li का मतलब होता है लिथियम, Be का मतलब होता है बेरिलियम। तो इनमें से कौन सा ऐसा एलिमेंट है जिसका दोस्तों सिंबल में केवल और केवल एक लेटर होता है? तो आइए देखते हैं। कॉपर का होता है दोस्तों Cu, कार्बन का होता है C, लो भैया आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी। क्लोरीन का होता है Cl, कैल्शियम का होता है Ca। तो किसमें केवल और केवल एक लेटर है? ये कार्बन में है, ऑप्शन नंबर बी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे।
आंसर बताएंगे। आप लोगों को पूछा गया है कि जो जैकबसन ऑर्गन होता है ये किससे रिलेटेड है? इससे आप लोग देखते हो, सुनते हो, सूंघते हो, इससे चबाते हो। जो जैकबसन ऑर्गन है या जैकबसन अंग है ये किससे रिलेटेड होता है? तो सबसे पहली बात आती है कहां पर पाया जाता है, हमारी बॉडी में पाया जाता है कि नहीं? दोस्तों ये पाया जाता है सांपों में। कहां पर? सांपों में। और इसका काम क्या होता है? सूंघना, ऑप्शन नंबर सी। आइए मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। ये आप लोग मान लीजिए दोस्तों सांप है और ये वाला पार्ट आप लोग देख पा रहे हो, ये होता है आपका जैकबसन ऑर्गन, है ना। और इसका काम क्या होता है दोस्तों? इसका काम होता है सूंघना। क्या होता है? सूंघना। तो ये सूंघने से रिलेटेड हो जाएगा, ठीक है। तो right answer option number C. Next question आप लोगों के स्क्रीन पे बताएंगे। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताइए, पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या बोलते हैं? साइंटिफिक स्टडी ऑफ बर्ड्स क्या कहलाती है? चार आप लोगों को ऑप्शंस दिए हुए बताएंगे। तो ये क्वेश्चन भी इस बार के एनटीपीसी में पूछा गया है। वहां पर सिंपली पूछा गया था, मतलब इनमें से सेलेक्ट करो। तो स्टडी ऑफ बर्ड्स के सामने क्या आ जाता आप लोगों का? ऑर्निथोलॉजी आ जाता, आ जाएगा, है ना। तो ध्यान रखेंगे स्टडी ऑफ बर्ड्स, पक्षियों का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। चलो बाकी के बारे में बताओ दोस्तों, जो मेलेकोलॉजी हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? मोलस का एक फाइलम होता है, एक संघ होता है। तो इस मोलस का संघ में जितने भी जीव आते हैं उनका अध्ययन क्या कहलाता है? आपका मेलेकोलॉजी कहलाता है। ये हर्पिटोलॉजी क्या होता है दोस्तों? जितने भी रेप्टाइल्स है, यानी जितने भी सरीसृप है और जितने भी एम्फीबियंस है, यानी जितने भी उभयचर है, इनका अध्ययन ही क्या कहलाता है? इनका अध्ययन ही क्या कहलाता है? इनका अध्ययन कहलाता है हर्पिटोलॉजी। ये लिम्नोलॉजी क्या होगा दोस्तों? जो तालाब होते हैं, जो झील होती है, जो पोखर होते हैं, तालाब, झील, पोखर, इनका अध्ययन क्या कहलाता है? लिम्नोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? लिम्नोलॉजी कहलाता है। चले आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। आंसर बताओ, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आरएनए में थायमीन के स्थान पर कौन सा क्षार होता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बताओ। तो आप लोग जानते होंगे दोस्तों डीएनए, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, और एक होता है दोस्तों आरएनए, राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो दोस्तों कोई भी आप लोगों का न्यूक्लिक एसिड होता है ना, न्यूक्लिक अम्ल, वो किससे मिलके बना होता है? उसमें नाइट्रोजनस बेस यानी नाइट्रोजन क्षार पाए जाते हैं। तो ध्यान रखेंगे डीएनए में कौन कौन से क्षार पाए जाते हैं, ये आप लोगों को नाम याद रखना है। कौन कौन सा? एडिनिन, आपका साइटोसिन, ग्वानिन, थायमीन। और अगर बात करें आरएनए में, तो आरएनए में दोस्तों एडिनिन पाया जाता है कि बिल्कुल पाया जाता है, साइटोसिन पाया जाता है कि बिल्कुल पाया जाता है, ग्वानिन पाया जाता है कि बिल्कुल पाया जाता है। बस यहां पर थायमीन की जगह पर कौन सा आ जाता है? यूरेसिल। तो ध्यान रखेंगे ये जो तीन क्षार होते हैं ये तो कॉमन है, डीएनए में भी ये क्षार पाए जाते हैं, ये वाले क्षार पाए जाते हैं और ये वाले क्षार यहां पर आरएनए में भी पाए जाते हैं। लेकिन ध्यान रखना जो थायमीन होता है वो केवल डीएनए में पाया जाता है और जो यूरेसिल होता है वो आरएनए में पाया जाता है। तो राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी यूरेसिल। चले आगे, चलो आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताएंगे। एक बैरल में कितने लीटर होते हैं? तो दोस्तों बैरल क्या होता है? ये आयतन मापने की एक इकाई है, वॉल्यूम मेजर करने की एक यूनिट है। क्या नापते हैं इससे? आयतन मापते हैं। लीटर से क्या मापते हैं? लीटर से भी आयतन मापते हैं। तो आपको बताना है एक बैरल में कितने लीटर होते हैं। तो अगर आप लोगों से पूछे गैलन क्या होता है, दोस्तों गैलन भी आयतन मापने की एक यूनिट है, एक इकाई है। तो ध्यान रखेंगे एक बैरल में अगर आप लोगों से गैलन पूछ ले तो एक बैरल में 42 गैलन होते हैं। अगर आप लोगों से पूछे एक बैरल में लीटर बताओ तो लीटर होते हैं दोस्तों आपके 159 लीटर। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 159 लीटर होते हैं किसमें? एक बैरल में, option number C. Next question आपकी स्क्रीन पे बताएंगे, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताओ। शीशा जो लेड होता है ना, शीशा होता है, उसको किस रासायनिक प्रतीक से व्यक्त करते हैं? ये क्वेश्चन इस बार के एनटीपीसी में आया था, लेकिन कुछ घुमा के आया था, मैं बताऊंगा आपको क्या था, आप तो इसका आंसर बताएंगे। तो दोस्तों जो लेड होता है पीरियोडिक टेबल में, देखिए ये आप लोग का जो लेड होता है ना, जिसका परमाणु क्रमांक होता है बयासी, इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं? पीबी से। इसका सिंबल क्या है? पीबी। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब आप लोगों से जो एनटीपीसी में क्वेश्चन पूछा गया था वो ये पूछा गया था कि लेड का लैटिन नेम क्या है। तो लेड का लैटिन नेम होता है दोस्तों प्लम्बम। क्या होता है? प्लम्बम। उसी से आप लोगों का ये आता है पीबी। समझ गए बात को? चले आगे, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आंसर बताइए, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। एक मोटर जिसका द्रव्यमान 500 किलोग्राम है, ठीक है, कार मान लेते हैं, कार, ये कार मान लेते हैं, इसका द्रव्यमान आप लोगों को दिया हुआ है, इसका मास आपको दिया हुआ है 500 किलोग्राम। चलो सर मान गए। तो बोला जा रहा है 15 मीटर पर सेकंड के वेग से गतिशील है। इसका जो वेग है, इसका वेग आपको कितना दिया हुआ है? 15 मीटर पर सेकंड का इसका वेग आप लोगों को दिया हुआ है। न्यूमेरिकल है, डरना नहीं है, करना है, ठीक है। आ जाइए देखते हैं। तो आपने ब्रेक लगाया, ब्रेक लगाने के 5 सेकंड के बाद में उसकी गति 5 मीटर सेकंड हो जाती है। मतलब आपने ब्रेक लगाया, ऑब्वियसली बात है इसकी जो स्पीड होगी वो कम होगी। पहले 15 थी, अब कितने रह गई, अब उसकी 5 ही रह गई। तो ये 15 से 5 की जो आपका ये जर्नी हुई, ये कितने समय में हुई? ये टी बराबर इसमें कितना समय लगा? 5 सेकंड समय लगा। तो आप लोगों को बताना ब्रेक ने कितना फोर्स लगाया। तो आप लोग दोस्तों एक चीज जानते होंगे कि जो फोर्स होता है, बल होता है, वो होता है मास इनटू एक्सेलरेशन, यानी द्रव्यमान गुना त्वरण।
द्रव्यमान गुना त्वरण। ये बात आप लोग जानते हैं क्या? बिल्कुल जानते हैं। द्रव्यमान कितना दिया हुआ है? दिया हुआ है ना सर 500 किलोग्राम। चलो इधर लिख लो, इनटू त्वरण, एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन क्या होता है? Rate of change of velocity, वेग में परिवर्तन की दर। यानी वेग में कितना परिवर्तन हुआ, वेग में परिवर्तन कितना हुआ बट्टे कितने समय में हुआ, ये आप लोगों को बताना है। तो 500 गुना वेग में कितना परिवर्तन हुआ सर, पहले 15 था अब 5 हो गया, परिवर्तन कितने का हुआ? 10 मीटर पर सेकंड का हुआ, ठीक है। और कितने समय में हुआ? 5 सेकंड में हुआ। तो 10 बट्टे पांच दो आ गया, 500 इंटू दो हजार। और फोर्स को किस में मापते हो? न्यूटन में मापते हो। Right answer option number B हो जाएगा। समझ गए क्या? समझ गए? चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन कट थोड़ी रहा है दोस्तों, सेकंड वगैरह, चलो सब सही दिख रहा है, ओके आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पे आंसर बताएंगे। Which is the largest cell organelle present in a cell? मतलब बोला जा रहा है कि कोई भी कोशिका होती है इसका सबसे बड़ा पार्ट कौन सा है, सबसे बड़ा पार्ट कौन सा है, अंग कौन सा है, बताइए। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, जो कोशिका होती है इसमें पाया जाता है न्यूक्लियस यानी केंद्रक। इस न्यूक्लियस, ये केंद्रक जो होता है ये ही कोशिका का सबसे बड़ा भाग होता है, ऑप्शन नंबर बी। लेकिन दोस्तों क्वेश्चन में अगर आप लोगों से पूछ लिया कि कोशिका का सबसे छोटा भाग कौन सा होता है, जल्दी से बताएंगे। कोशिका का सबसे छोटा भाग कौन सा होता है, जल्दी से बताइए। आप लोगों को ऑप्शन से दिए हुए हैं, दो चार ऑप्शन और देता हूं मैं आपको, मतलब माइटोकॉन्ड्रिया तो है ही, मैं आपको दे दिया, राइबोसोम दे दिया, लाइसोसोम दे दिया, और बताओ है ना सबसे छोटा पार्ट कौन सा है? तो कोशिका का सबसे छोटा जो भाग होता है वो होता है दोस्तों राइबोसोम। क्या होता है? राइबोसोम होता है। अरे क्या होता है दोस्तों? राइबोसोम होता है। अगर आप लोगों से कोई पूछे कि जो राइबोसोम होता है इसका कार्य क्या होता है, इसका कार्य होता है प्रोटीन का निर्माण करना। क्या कार्य होता है? प्रोटीन का निर्माण करना इसका कार्य होता है। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पे आंसर बताएंगे। शरीर में लगी चोट की मरम्मत के लिए किस प्रकार के सेल विभाजन का प्रयोग किया जाता है, है ना दोस्तों। माइटोसिस का मतलब होता है समसूत्रण, है ना, तो ये आपका समसूत्रण हो जाएगा। मियोसिस का मतलब होता है अर्धसूत्री, तो ये आपका अर्धसूत्री हो जाएगा। क्या होता है समसूत्री, क्या होता है अर्धसूत्री, आइए मैं आप लोगों को समझाता हूं। देखिए दोस्तों, ये आप लोगों की कोशिका होती है। कोशिका में क्या होता है, बीच में एक न्यूक्लियस होता है, केंद्रक होता है। समझ में आ गया क्या? ठीक है।
इस केंद्रक में ऐसे धागे नुमा कुछ संरचना होती है, धागे नुमा संरचना होती है, इसको हम लोग बोलते हैं क्या? क्रोमोसोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रोमोसोम बोलते हैं। तो जैसे मान लीजिए मैंने देखो यहां पर कुछ बनाया ना, इसको बड़ा करके बनाता हूं मैं, बड़ा करके, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं एक जोड़ा दिख रहा है क्या आपको? एक जोड़ा दिख रहा है क्या? बिल्कुल। तो अगर आप लोगों से पूछे सेल में क्रोमोसोम कितने होते हैं, तो सेल में जो क्रोमोसोम होते हैं वो टोटल कितने जोड़े होते हैं? तेईस जोड़े होते हैं। कितने? तेईस जोड़े होते हैं। चलो ठीक है सर, मान लिया। अगर आप लोगों से कुल क्रोमोसोम पूछे, क्रोमोसोम, कुल क्रोमोसोम कितने होंगे दोस्तों? टोटल क्रोमोसोम, तो टोटल क्रोमोसोम होंगे दोस्तों छियालीस। कितने होंगे? छियालीस होंगे। चलो सर बात समझ में आ गई। अब दोस्तों जैसे जैसे आपकी बॉडी ग्रोथ करती है तो जो सेल होंगे वो टूट के नए सेल बनाते हैं। क्लियर है क्या? जो पुरानी कोशिका होगी वो टूट के नई कोशिका बनाएगी। तो देखिए जो आप लोगों का सेल का डिवीजन होता है ना भाई, सेल का विभाजन हो रहा है, ये दो प्रकार से हो सकता है। एक तो हो सकता है दोस्तों मेटोसिस या माइटोसिस बोल लो, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं समसूत्रण, ठीक है, ये समसूत्री विभाजन। तो अगर सेल में कितने क्रोमोसोम होते हैं दोस्तों? छियालीस। अगर डिवाइड होने के बाद भी अगर सेल में छियालीस क्रोमोसोम ही आए तो इस प्रकार के विभाजन को हम लोग बोलते हैं समसूत्री विभाजन यानी माइटोसिस डिवीजन। और अगर आप लोगों के दोस्तों डिवाइड हुआ, मतलब सेल से मिल, सेल से नई सेल बनी, अब इस कोशिका में अगर तेईस क्रोमोसोम ही आते हैं, मतलब आधे हो गए क्रोमोसोम, तो इस प्रकार के विभाजन को हम लोग बोलते हैं अर्धसूत्री विभाजन। अरे मेरे दोस्तों समझ में आ गया क्या, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं मियोसिस। अरे क्लियर है क्या? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, आपके शरीर की कोई सी भी कोशिका हो, नाक की कोशिका हो, हाथ की हो, कान की हो, पैर की हो, जो भी कोशिका होती है उन सभी में किस प्रकार का आपका डिवीजन होता है, माइटोसिस होता है, समसूत्रण होता है। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। लेकिन बस दो कोशिका ऐसी होती है जिसमें अर्धसूत्री विभाजन होता है। उन दो कोशिका का नाम क्या है? एक तो हो जाएगा स्पर्म यानी शुक्राणु, जो कि कहां पर होती है, मेल में होता है ये, और एक होता है दोस्तों एग, जो कि कहां पर होता है, फीमेल में होता है। तो इन दोनों कोशिकाओं में जो विभाजन होता है वो अर्धसूत्री विभाजन होता है। इसके अलावा जो भी कोशिका है आपकी नाक की, कान की, है ना, हाथ की, सभी पे क्या होता है दोस्तों, माइटोसिस होता है। ऑप्शन नंबर ए क्लियर है क्या? चलो आगे हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे बताएंगे। क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे बताइए, कोशिका सिद्धांत निम्नलिखित में से किस पर लागू नहीं होता? जो सेल थ्योरी होती है किस पे एप्लीकेबल नहीं है, ये आपको बताना है।
तो देखो सेल थ्योरी होती क्या है, तो दी किसने, अगर आप लोगों से पूछे कि सेल थ्योरी दी किसने, तो सेल थ्योरी दी थी स्लाइडेन एवं स्वान नामक साइंटिस्ट ने। चलो ठीक है, एक तो ये समझ में आ गया किसने दी थी, स्लाइडेन एंड स्वान ने। अरे बोला क्या था इस थ्योरी में, इस थ्योरी में बोला था कि कोई भी जीव होता है ना वो कोशिका से मिलकर बना होता है, वो सेल से मिलकर बना होता है, ठीक है। लेकिन मैं आपकी बात बताऊं दोस्तों, जो वायरस होता है ना, वायरस वो आपका असेल्युलर होता है, अकोशिकीय होता है। कैसा होता है, अकोशिकीय होता है। यानी ये तो जो आपका स्लाइडेन और स्वान ने जो थ्योरी दी, ये तो उसका एक्सेप्शन हो गया। वायरस दोस्तों जीव की भांति भी व्यवहार करता है और एसेल्युलर भी होता है, अकोशिका मतलब बिना कोशिका का होता है। तो राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताओ। तो आप लोगों से पूछा जा रहा है दोस्तों, इस क्वेश्चन को एक बार छोड़ दो है ना, इसमें ऑप्शन थोड़ा गड़बड़ है, चलो इसको कर लो एक बार। एक विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो उस विलयन का पीएच क्या है? लाल लिटमस को नीला कर देता है तो तो आप लोगों को पता है कि नीले लिटमस को लाल कौन करता है, ये कार्य करता है दोस्तों अम्ल यानी एसिड। और अगर आप लोगों से पूछे लाल लिटमस को, रेड लिटमस को नीले में कौन कन्वर्ट करता है, ये कार्य करता है दोस्तों क्षार। ये बेस क्या होता है, क्षार क्या होता है, जिसकी पीएच सात से ज्यादा होती है। अम्ल क्या होते हैं, जिसकी पीएच सात से कम होती है। तो ये इशारा किसकी ओर कर रहा है, लाल को नीले में, लाल को नीले में करता है क्षार और इसकी पीएच सात से ज्यादा होती है। लेकिन दोस्तों सात वाला जो होता है वो तो उदासीन होता है, और आपका जिसकी पीएच एक और पांच है ये तो आप लोगों के अम्ल होते हैं, इसमें तो क्षार कोई दे ही नहीं रखा। Option number D correct answer हो जाएगा। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे बताएंगे, इनमें से कौन सा एक जेनेटिक डिसऑर्डर है। जेनेटिक का मतलब क्या है, आपके पेरेंट्स से आप में आती है, आपके पेरेंट्स को है तो आपको होती है, मतलब ये किसी कमी से नहीं है कि प्रोटीन की कमी से हो गया, विटामिन की कमी से हो गया। देखो एनीमिया की अगर हम लोग बात करें तो एनीमिया किसकी कमी से होता है दोस्तों, आयरन की कमी से होता है, और विटामिन बी नाइन की कमी से होता है, और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है। चलो समझ में आ गया दोस्तों। जो नाइट ब्लाइंडनेस होता है ये तो विटामिन ए की कमी से होता है, तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, थैलीसीमिया। ये आपकी एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, आपके पेरेंट्स को तो आपको होगा। अगर आप लोगों से पूछे कि इस डिजीज में होता क्या है, देखो दो डिजीज होती है, एक तो थैलीसीमिया और एक होता है हीमोफीलिया। तो ये दोनों की दोनों जो डिजीज होती है वो जेनेटिक डिजीज होती है। अगर आप लोगों से बात करें हीमोफीलिया में क्या होता है, तो हीमोफीलिया में रक्त का थक्का नहीं बनता है। क्या नहीं होता दोस्तों, रक्त का थक्का नहीं बनता है। अगर आप लोगों से पूछे थैलीसीमिया में क्या होता है, इसमें आपके हीमोग्लोबिन की कमी होती है, आपके रक्त में हीमोग्लोबिन की कमी होती है। समझ गए। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा है? जल्दी से बताएंगे, ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा है? ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा है, उसका कलर आपको बताना है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों से 2018 को आई थिंक 17 सितंबर को पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट में कि जो मानव के रक्त का रंग होता है लाल, उसका कलर, उसका कारण क्या है? तो हमारे रक्त का जो कलर होता है लाल, उसका कारण क्या होता है? हमारे ब्लड में एक प्रोटीन पाया जाता है जिसका नाम है हीमोग्लोबिन। क्या नाम है? हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन की वजह से हमारा जो रक्त होता है उसका रंग लाल होता है। आप लोगों से कई बार क्वेश्चन में पूछा जा चुका है कि हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु पाई जाती है, तो इसमें पाया जाता है दोस्तों आयरन। क्या पाया जाता है? आयरन पाया जाता है। ये बात तो क्लियर हो गई क्या? लेकिन अगर बात करें ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है, तो इसके खून का रंग होता है दोस्तों ब्लू, नीला। ये किसकी वजह से होता है? जैसे हमारे ब्लड में हीमोग्लोबिन पाया जाता है, इनके ब्लड में क्या पाया जाता है? हीमोसायनिन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? हीमोसायनिन पाया जाता है। अगर आप लोगों से पूछे कि हीमोसायनिन में कौन सी धातु पाई जाती है, हीमोग्लोबिन में तो आयरन पाई जाती है, हीमोसायनिन में कौन सी धातु पाई जाती है? कॉपर पाई जाती है। ठीक है, तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जल्दी से बताएंगे। मनुष्य के शरीर में उपस्थित निम्न में से किस कोशिका में केंद्रक नहीं होता? तो मैंने आपको बताया दोस्तों, सेल में, कोशिका में क्या होता है? न्यूक्लियस होता है, केंद्रक होता है, है ना। तो ऐसी कौन सी कोशिका है जिसमें ये न्यूक्लियस केंद्रक नहीं होता? देखिए आपका जो ब्लड होता है इसमें पाया जाता है आरबीसी, रेड ब्लड सेल, लाल रक्त कोशिका। और इस आरबीसी का ही दूसरा नाम क्या होता है? एरिथ्रोसाइट होता है। जैसे आप लोग के डब्ल्यूबीसी का होता है ल्यूकोसाइट, वैसे ही आरबीसी का होता है एरिथ्रोसाइट। दोस्तों आरबीसी में न्यूक्लियस यानी केंद्रक नहीं पाया जाता। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। किसी वस्तु का भार, चलो क्वेश्चन पढ़ो, आंसर बताइए। और दोस्तों सेशन को लाइक करते हुए चलो यार, ऐसे मत करो। तो एक वस्तु का भार पृथ्वी पर 6000 न्यूटन है, तो चांद की सतह पर, जल्दी से बताइए मून के सरफेस पर उसका वेट क्या होगा? तो आप लोगों को मैंने बताया था भार क्या होता है दोस्तों, एम इंटू जी। तो ये जो एम होगा, मास होगा, इस पे कोई भी परिवर्तन नहीं होता, चाहे चंद्रमा पर जाओ, चाहे पृथ्वी पर जाओ, चाहे कहीं पर भी जाओ। परिवर्तन किस में होता है? जी में होता है। तो अगर हम लोग बात करें अर्थ पर यानी पृथ्वी पर अगर गुरुत्वीय त्वरण जी है तो चंद्रमा पर कितना हो जाता है दोस्तों, जी बट्टे छह हो जाता है। तो यहां पर भार कितना हो जाएगा, एम इंटू यहां का जी, यहां का जी कितना है, जी बट्टे छह, ठीक है। तो ये एम जी क्या होता है, भार होता है। एम जी आप लोगों को मतलब चंद्रमा पर जाने पर बट्टे छह हो जाता है, यहां पर छह हजार है तो वहां पर कितना हो जाएगा, एक हजार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आंसर बताइए।
सर ग्रुप डी का कट ऑफ कितना होगा? ओमकार जी आप परसों कितनी रोटी खाओगे मुझे बताना एक बार। परसों आप कितनी रोटी खाओगे एक बार बता दो, और कितने गिलास पानी पियोगे ये आपको बताना है, है ना, और कितने कदम चलोगे, तीन चीजें बता दो, मैं ग्रुप डी की कट ऑफ बता दूंगा। तो यदि एक तार के माध्यम से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा आई है, चलो मान लेते हैं कि ये एक वायर है, ठीक है, इसमें कोई क्या हो रही है दोस्तों, करंट फ्लो कर रही है, और आप लोगों को बोला जा रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन का जो आवेश है वो कितना है, ई। आप लोग जानते हो कि जो मेटल्स होते हैं इसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, और इस पे इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है वो कितना होता है, एक दशमलव छह इंटू दस के घात माइनस उन्नीस कूलम्ब होता है। कल ही मैंने बताया चार बजे वाली क्लास में, ठीक है। तो उस आवेश को इन्होंने मान लिया दोस्तों ई है। तो टी सेकंड में प्रवाहित होने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या को किसके माध्यम से निर्धारित किया जा सकता है? बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, सही में डिफिकल्ट क्वेश्चन है। आइए इसको तो मुझे ही सॉल्व करने दीजिए। दोस्तों जो करंट होता है ना, विद्युत धारा होती है, जो विद्युत धारा होती है क्या होती है, rate of flow of charge, यानी आवेश के प्रवाह की दर, यानी कितना चार्ज फ्लो कर रहा है, कितना आवेश फ्लो कर रहा है और कितने समय में फ्लो कर रहा है। समझ में आ गया क्या, कितने समय में फ्लो कर रहा है, ठीक है, ठीक है। दोस्तों मैं मान लेता हूं कि टोटल जो इलेक्ट्रॉन्स है वो कितने हैं, एन है। समझ में आ गया क्या? और हर इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना है, हर इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना है सर, ई है। तो अगर टोटल एन इलेक्ट्रॉन्स है, हर एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज ई है, तो टोटल चार्ज दोस्तों एन इंटू ई आ गया क्या? जी सर बिल्कुल सही बात है, एन इंटू ई आ गया। क्लियर है क्या? और नीचे समय टी मान लो। तो आप लोगों को क्या बताना है, आप लोगों को बताना है इस एन इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो मैं क्या लिख सकता हूं, एन बराबर टी इधर आ जाएगा आई इंटू टी और बट्टे में ई। अरे समझ में आ गया क्या? ऑप्शन नंबर सी। बताओ दोस्तों, मुझे पता है बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जैसे 90% तो लोग इसको बिल्कुल आसानी से कर लेंगे, लेकिन देखो 10% ऐसे होते हैं जिनको हो सकता है न्यूमेरिकल में दिक्कत हो, मैं मान सकता हूं, है ना, लेकिन मैं बिल्कुल आराम से समझा रहा हूं। और अगर फिर भी आपको न्यूमेरिकल में दिक्कत आती ना तो आप लोग एक बार वीडियो को वापस देख लिया करो, है ना। चले, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। अरे बात समझ में आई या नहीं आई? चले आगे, ठीक है, आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। और ये क्वेश्चन भी इस बार के एनटीपीसी में पूछा गया था। क्या पूछा गया था मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा, पहले इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, बताओ सर। ग्रुप डी का एग्जाम कब तक होगा दोस्तों? अप्रैल लास्ट में मान के चलिए आप, है ना, क्योंकि अभी एनटीपीसी का फिफ्थ फेज के बाद में एक फेज और होने के चांसेस है ना, तो अप्रैल के लास्ट में मान लीजिए आप।
तो इनमें से कौन सा नियम विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव से संबंधित है? देखिए ऊष्मीय प्रभाव क्या होता है, कोई भी वायर है, इसमें मान लीजिए करंट फ्लो कर रही है आई, है ना, और इसका जो रेजिस्टेंस है, इसका प्रतिरोध मान लीजिए आर है। तो कोई भी वायर में जब करंट फ्लो होती है, इसमें क्या डेवलप होता है दोस्तों, हीट डेवलप होती है, ऊष्मा उत्पन्न होती है। इस ऊष्मा का सूत्र क्या है, इस ऊष्मा का सूत्र है दोस्तों आई स्क्वायर आर टी। सर ये टी क्या है, कितने समय के लिए करंट फ्लो हो रही है, आर क्या है, इस तार का प्रतिरोध कितना है, सर ये आ, आई क्या है, कितनी विद्युत धारा, कितनी विद्युत धारा फ्लो कर रही है। तो ये जो आप लोगों का इफेक्ट है, हीटिंग इफेक्ट, या कितनी हीट डेवलप हुई है, कितनी ऊष्मा उत्पन्न हुई है, इस नियम को हम लोग क्या बोलते हैं, जूल्स लॉ के नाम से जानते हैं। अब आप लोगों को मैं इस बार के एनटीपीसी में आया हुआ क्वेश्चन बता देता हूं। दोस्तों इस बार के एनटीपीसी में पूछा गया था कि इनमें से कौन सी डिवाइस है जो कि हीटिंग इफेक्ट पे बेस होती है। तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कौन कौन सी डिवाइस होती है जो कि करंट के हीटिंग इफेक्ट पे बेस होती है। जैसे आप लोगों को दोस्तों हीटर, अरे हीटर क्या करता है, आप लोगों को क्या गर्म हवा फेंकता है क्या, हीट फेंकता है क्या, फेंकता है क्या? तो वो हीट आई कहां से दोस्तों, करंट की वजह से आई, और उस हीट का हम लोग इस्तेमाल कर पा रहे हैं। हीट हो गया दोस्तों, आपका गीजर हो गया, समझ आ रहे हो क्या, जो आयरन हो गई, प्रेस होती है ना आयरन, तो आयरन में हीट कहां से आती है, उस करंट से ही आ रही है। तो हम लोगों को पता है अगर किसी वायर में करंट फ्लो होगी तो हीट डेवलप होगी, और इसी हीट का इस्तेमाल हम लोग अच्छे काम में कर सकते हैं। जैसे ब्रेड को आप लोग सेकने में करो तो वो टोस्टर हो जाएगा, पानी को गर्म करने में कर रहे हो तो वो आपका गीजर हो जाएगा। तो ये सभी के सभी जो बेस होते हैं किस पे होते हैं, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट या फिर जूल्स लॉ आप लोग बोल सकते हो। ठीक है, ठीक है, चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पे बताएंगे। ओमकार अनुभाकर जी बोल रहे हैं सर कल मैं दो रोटी एक लीटर वाटर और एक किलोमीटर चलूंगा, चलो अब कट ऑफ बताओ। ओमकार जी मैंने परसों का पूछा था, आपने कल का बता दिया, मैं भी कट ऑफ नहीं बता रहा। आ जाओ। आवर्त सारणी में निम्नलिखित में से किसी शून्य इलेक्ट्रॉन, मतलब किसकी किसकी शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता है? अगर आप लोगों से पूछे सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन बंधुता किसकी है, तो सबसे ज्यादा जो इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है वो होती है दोस्तों क्लोरीन की। ठीक है, अब आप लोगों से बोल रहा है इसमें से किसकी जीरो है। जीरो का मतलब दोस्तों वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट, देखो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होती है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी, कौन इलेक्ट्रॉन को आसानी से एक्सेप्ट कर लेगा। लेकिन ध्यान रखेंगे यहां पर जो रेडॉन है वो एक इनर्ट गैसेस है, अक्रिय गैस है। अक्रिय गैस क्या होती है, जिसकी दोस्तों सारी कक्षाएं भरी हुई होती है, जिनकी बाह्यतम कक्षा पूरी तरीके से भरी होती है। तो पूरी तरीके से भरी होती है तो इलेक्ट्रॉन को आने की जरूरत जगह है क्या, नहीं है। तो दोस्तों जो रेडॉन होगा वो एक आपकी इनर्ट गैस है, और जितनी भी इनर्ट गैसेज होती है ना, जितनी भी अक्रिय गैसेज होती है, उनकी इलेक्ट्रॉन बंधुता कितनी होती है, जीरो होती है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताओ।
आवर्त सारणी में सबसे हल्का तत्व क्या है? लाइटेस्ट आपको एलिमेंट बताना है। तो देखिए दोस्तों जो पीरियोडिक टेबल है उसमें बहुत सारे तत्व है, बहुत सारे तत्व है, कितने हैं? 118 तत्व है। तो सबसे हल्का तत्व आप लोगों को बताना है। दोस्तों सबसे हल्का तत्व तो होता है हाइड्रोजन, लेकिन हाइड्रोजन तो ऑप्शन में है ही नहीं। हाइड्रोजन के बाद में कौन होता है दोस्तों? लिथियम होता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। समझ गए बात को? तो आइए मैं एक चीज आप लोगों को बताता हूं। अगर आप लोगों से पूछ ले एग्जाम में सबसे हल्का तत्व बताओ, तो सबसे हल्का तत्व होता है दोस्तों हाइड्रोजन। और हाइड्रोजन एक क्या होता है? नॉन मेटल होता है, अधातु होता है। तो अगर आप लोगों से पूछे कि सबसे हल्का अधातु बताओ या सबसे हल्का तत्व बताओ, आंसर सेम होगा हाइड्रोजन। लेकिन अगर आप लोगों से पूछ ले सबसे हल्का धातु बताओ, तो हाइड्रोजन तो धातु है नहीं, तो धातु कौन है आपका? लिथियम है। तो लिथियम की बात करें तो ये आप लोगों का सबसे हल्का धातु हो जाएगा। अगर आप लोगों से पूछ ले सबसे भारी धातु बताओ, तो सबसे भारी धातु होता है ऑस्मियम। ये तीनों आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बताओ क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत ज्यादा, ठीक है। बताओ, बताए नीचे दिए गए वर्गीकरणों में से कौन सा परमाणु द्रव्यमान पर आधारित था? तो देखिए आप लोगों को पता है बहुत सारे एलिमेंट्स थे, इनको अलग से क्लासिफाई करना जरूरी था, समझ रहे हो। तो अलग अलग साइंटिस्ट आए, उन्होंने अपना अलग अलग तरीका बताया कि मैं ऐसे क्लासिफाई करूंगा जिनसे ये वाले जो भी एलिमेंट्स आएंगे उनकी प्रॉपर्टी एक जैसी होगी, ये वाले प्रॉपर्टी एक जैसे होंगे। तो दोस्तों स्टार्टिंग में जो क्लासिफिकेशन हुए थे, चाहे वो डोबेराइनर का ट्रायड लॉ बताऊं मैं आपको, या डोबेराइनर का क्लासिफिकेशन की बात करें, न्यूलैंड के क्लासिफिकेशन की बात करें, है ना, और आपके जो मेंडलीव ने जो पीरियोडिक टेबल बनाई थी, तो डोबेराइनर, न्यूलैंड और मेंडलीव, जो मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल थी, ये सभी के सभी दोस्तों किस पे बेस्ड थी? परमाणु द्रव्यमान पे, ऑप्शन नंबर सी। लेकिन जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है जो कि हेनरी मोजले ने बनाई, वो किस पे बेस्ड थी? एटॉमिक नंबर यानी परमाणु क्रमांक पे। तो मोजले वाला तो ऑप्शन में हो ही नहीं सकता, क्योंकि मोजले वाला तो परमाणु क्रमांक पे बेस्ड था, ऑप्शन नंबर सी बचा, ठीक है, ओके। चलो तो दोस्तों आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, कुछ आपको होमवर्क देता हूं, है ना। ये homework number one, homework number two, homework number three, homework number four, और ये आप लोगों का हो जाएगा होमवर्क नंबर फाइव, है ना। तो ये आप लोग दोस्तों कमेंट करके बताइएगा। आज के लिए इतना रखते हैं। और मैं एक चीज़ आप लोगों को बता देता हूं दोस्तों, डेली शाम को चार बजे मैं आप लोगों को जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स होते हैं ना साइंस में, परावर्तन हो गया, अपवर्तन हो गया, पीरियोडिक टेबल, एटम, बहुत सारी चीजें, डिजीज, हार्मोन्स, विटामिन, डेली शाम को चार बजे मैंने थ्योरी वाली क्लास स्टार्ट करी है। कल मैंने आपको एटम पढ़ाया था, परमाणु पढ़ाया था, आज दूसरी क्लास है, मैं आपको पीरियोडिक टेबल पढ़ाऊंगा, आवर्त सारणी पढ़ाऊंगा। अरे दोस्तों बात क्लियर है या नहीं है बताओ?
ठीक है, साहिल सर की क्लास आज से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है, आज से स्टार्ट हो जाएगी साहिल सर की क्लास, ठीक है दोस्तों। तो डेली शाम को चार बजे ये होती है और अभी हम लोग मिलेंगे दोपहर एक बजे। कहां पर मिलेंगे सर? ये मिलेंगे Unacademy पर, बिल्कुल फ्री क्लास है, आप लोग जुड़ के देखो, शानदार मजा हो जाएगा। आप लोग क्लास में आके तो देखो, आप लोगों को यहाँ पर दोस्तों रैंक भी मिलती है। तो रोज छः सात हज़ार बच्चे लाइव क्लास में आते हैं, आप लोगों को वहाँ पर रैंक मिलेगी कि मेरी तीन सौ रैंक आई है या पाँच हज़ार रैंक आई है, लेकिन आप देखना रैंक आपके पीछे भी आए ना तो कितना ज़्यादा आप लोग सीख के जाते हो, मजा आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है। तो क्या करना है आप लोगों को दोस्तों, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लो, वहां पर दोस्तों मेरा नाम सर्च कर लीजिए Neeraj Jangid, मुझे फॉलो कर लीजिए, यहाँ पर स्पेशल क्लासेज में आप लोगों को मिल जाएगा। इस क्लास की लिंक जो एक बजे होती है उसको मैं आपको कमेंट सेक्शन में भी डाल दूंगा, जिससे आप लोग सीधे जुड़ सकते हो। समझ गए बात को, ठीक है। चलिए चलो, है ना। तो आप लोगों को दोस्तों गोल सेलेक्ट कर लेना एसएससी एग्जाम्स, है ना, इसके स्पेशल क्लासेज के सेक्शन में आपकी क्लास होती है। जो भी क्लास खोलोगे आप लोगों से एक कोड पूछा जाता है, तो कोड में आप लोग डाल दीजिए नीरज ग्यारह और क्या कर दीजिए, अनलॉक कर दीजिए, जिससे आप लोग क्लास देख पाए। और दोस्तों आप लोग अपनी बेस्ट प्रिपरेशन के लिए अगर एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, सीजीएल, सीएचएसएल, एसएससी जेई, तो कंप्लीट कोर्स आप लोगों के यहाँ पर अवेलेबल है Unacademy प्लस पे। चालीस हज़ार घंटे का रिकॉर्डेड कंटेंट भी, बीस हज़ार से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस है और सारी क्लास मिलेगी मैथ्स की, रीजनिंग की, जीके की, इंग्लिश की, आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। सारे कोर्स आप लोगों को एक सब्सक्रिप्शन में मिल जाएंगे, आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, हर क्लास की पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो एसएससी एग्जाम का जब गेट सब्सक्रिप्शन करोगे तो दोस्तों जो बारह महीने का है वो पैंसठ सौ का है, रेफरल कोड लगाओगे नीरज ग्यारह तो ये आपका पड़ जाएगा पाँच हज़ार आठ सौ पचास का। दोस्तों नीरज ग्यारह कोड आप लोग कोई से भी एग्जाम के सब्सक्रिप्शन में लगा सकते हो, यूपीएससी का लेना है या आपके छोटे भाइयों को दोस्तों दसवीं क्लास का दिलवाना है, ग्यारहवीं क्लास का, सारे सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है Unacademy पर, ठीक है। बताओ सर चार बजे वाली क्लास की प्लेलिस्ट वाला बता दो। हाँ चार बजे वाली क्लास की एक अलग से प्लेलिस्ट में आज बन जाएगी आपको, ठीक है, ओके। चार बजे वाली क्लास की प्लेलिस्ट अलग से बन जाएगी, टेंशन ना लो। और चार बजे वाली होती है बिल्कुल यूट्यूब पे। एटम तो अधूरा था, पढ़ के देखो, एटम अधूरा था पूरा था, कल समझ में आ जाएगा। पूरी एक घंटे की क्लास ली है। सर पीडीएफ कैसे मिलेगा? जब क्लास आपको खत्म हो जाएगी तो कमेंट में एक आप लोगों को लिंक मिलेगा, उससे आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो बीस पच्चीस मिनट के बाद में। आप नहीं तुरंत का आप लोग कमेंट करना स्टार्ट कर दो सर पीडीएफ तो मिली नहीं, बीस पच्चीस मिनट का समय आपको मिलता है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी कमेंट में, ठीक है। Thank you so much, take care, bye bye. मिलते हैं दोस्तों दोपहर एक बजे Unacademy पर और बाकी शाम को चार बजे यूट्यूब पर। Bye bye, take care.